1 वीक breakfast recipe में मेरी सैटरडे की recipe है सूजी का handva. तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है 2 कप सूजी और 1 कप दही। दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसे ढककर 15 से 20 मिनट का रेस्ट देंगे। 15 से 20 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे 3/4 कप पानी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बैटर हमें इस कंसिस्टेंसी का चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे 2 मीडियम साइज़ के आलू ग्रेट किए हुए, 1/4 कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया, 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च, 1 मीडियम साइज़ की प्याज बारीक कटी हुई, नमक स्वाद अनुसार। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बैटर हमारा रेडी है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे और कढ़ाई को चारों तरफ से अच्छी तरह से ग्रीस करेंगे ताकि जो हमारा handva है वो कढ़ाई में चिपके ना। अब एक बोल में एक handva के लायक ही बैटर निकाल लेंगे। इसमें डालेंगे 1/4 टीस्पून इनो। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ऑयल को गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद हम उसमें डालेंगे हाफ टी स्पून राई, हाफ टी स्पून तिल, 4-5 कड़ी पत्ते। अब हम इसमें handve का बैटर डालेंगे। इसे थोड़ा फैला लेंगे और इसे ढककर लो फ्लेम पर cook होने देंगे जब तक कि एक तरफ से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए।
handva हमारा एक तरफ से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब दूसरी तरफ भी थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसे पलटकर दूसरी तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक cook होने देंगे। आपको handva लो फ्लेम पर ही cook करना है, वरना handva बाहर से तो जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। handva हमारा cook हो चुका है। अब मैं इसे आपको कट करके दिखाती हूँ। handva हमारा तैयार है। इसे गर्मा-गर्म सर्व करेंगे।